HareKrishna. तो अभी हम भगवद गीता के आठवें अध्याय के अंतर्गत श्लोक संख्या छः पर विचार करेंगे। यम यम वापि स्मरन् भावं त्यजत्यन्ते कलेवरं तम तमेवैति कौन्तेय सदा तन भाव भावितः। तो यहाँ पर भगवान कह रहे हैं यम यम वा अपि स्मरण भाव, वा का मतलब अथवा। हम्म? तो पिछले श्लोक में भगवान ने कहा था अंतकाले च मामे <clears throat> स्मरण, जो अंतकाल में मेरा स्मरण करे, केवल मेरा ही स्मरण करे, हाँ, तो मेरे भाव को प्राप्त होगा। अब भगवान कह रहे हैं अथवा यम यम वाप स्मरण भावम, जिस जिस भाव का स्मरण करे तो उसी प्रकार का शरीर प्राप्त होगा। तो ये भगवान जो है यहाँ आप एक सामान्य सिद्धांत बतला रहे हैं कि श्री कृष्ण का चिंतन करेगा अगर अंतकाल में तो श्री कृष्ण के धाम में आएगा, लेकिन अगर किसी दूसरे भाव का चिंतन करेगा तो वैसा ही उसको शरीर प्राप्त होना है। ये नियम जो है सर्वसामान्य है, हर व्यक्ति के लिए और हर समय के लिए ये नियम है। अब हम सुनेंगे प्रभुपाद तात्पर्य में क्या लिखते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय। यहाँ पर मृत्यु के समय अपना स्वभाव बदलने की विधि का वर्णन है। जो व्यक्ति अंत समय श्री कृष्ण का चिंतन करते हुए शरीर त्याग करता है उसे परमेश्वर का दिव्य स्वभाव प्राप्त होता है। किंतु यह सत्य नहीं है। यदि कोई मृत्यु के समय श्री कृष्ण के अतिरिक्त कुछ और सोचता है तो उसे भी दिव्य अवस्था प्राप्त होती है। हमें इस बात पर विशेष ध्यान देना चाहिए। तो फिर कोई मन की सही अवस्था में किस प्रकार मरे? महापुरुष होते हुए भी महाराज भरत ने मृत्यु के समय एक हिरण का चिंतन किया, अतः अगले जीवन में हिरण के शरीर में उनका देहांतरण हुआ। यद्यपि हिरण के रूप में उन्हें अपने विगत कर्मों की स्मृति थी, किंतु उन्हें पशु शरीर धारण करना ही पड़ा। निस्संदेह मनुष्य के जीवन भर के विचार संचित होकर मृत्यु के समय उसके विचारों को प्रभावित करते हैं, अतः इस जीवन से उसका अगला जीवन बनता है। अगर कोई इस जीवन में सतोगुणी होता है और निरंतर कृष्ण का चिंतन करता है तो संभावना यही है कि मृत्यु के समय उसे कृष्ण का स्मरण बना रहे। इससे उसे श्री कृष्ण के दिव्य स्वभाव को प्राप्त करने में सहायता मिलेगी। यदि कोई दिव्य रूप से श्री कृष्ण की सेवा में लीन रहता है तो उसका अगला शरीर दिव्य यानी आध्यात्मिक ही होगा, भौतिक नहीं। अतः जीवन के अंत समय अपने स्वभाव को सफलतापूर्वक बदलने के लिए हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे का जप करना सर्वश्रेष्ठ विधि है।
तो यहाँ पर प्रभुपाद का तात्पर्य समाप्त हुआ। अब हम सुनेंगे श्री भगवान ने कहा में इस श्लोक की कैसी व्याख्या हुई है। पिछले श्लोक में श्री कृष्ण ने कहा था कि जो व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण करते हुए शरीर छोड़ता है, वह श्री कृष्ण के धाम में जाता है। उस समय अर्जुन के मन में संशय उत्पन्न हुआ कि यदि कोई व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण ना करके किसी अन्य व्यक्ति का स्मरण करते हुए शरीर छोड़ता है तो उसकी क्या गति होती है। अंतर्यामी होने के कारण श्री कृष्ण अर्जुन के संशय को समझ गए। अतः उन्होंने इस श्लोक में एक सामान्य सिद्धांत बतलाया है कि जो व्यक्ति शरीर छोड़ते समय जिस भाव का स्मरण करता है, वह उसी प्रकार का शरीर प्राप्त करता है। इस श्लोक में श्री कृष्ण की दो अत्यंत महत्वपूर्ण शिक्षाएं हैं, जिनकी हम क्रमपूर्वक चर्चा करेंगे। अब पहली शिक्षा है। इस श्लोक के शब्द हैं, यम यम वा अपि स्मरण भावम त्यजति अन्ते कलेवरम तम तमेव एति कौन्तेय। अर्थात हे कौन्तेय, व्यक्ति जिस जिस भाव का स्मरण करता हुआ शरीर छोड़ता है, वह उसी उसी प्रकार का शरीर प्राप्त करता है। हम्म। तो यहाँ पर श्री कृष्ण भाव शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। श्री कृष्ण व्यक्ति की बात नहीं कर रहे हैं कि हम किस व्यक्ति का स्मरण करते हैं। श्री कृष्ण कह रहे हैं कि हम किस भाव का स्मरण करते हैं। उदाहरण के लिए भरत महाराज ने शरीर छोड़ते समय हरिण का स्मरण किया, परंतु उन्होंने वास्तव में हरिण का स्मरण हरिण के भाव में किया। वे वास्तव में हरिण के भाव का स्मरण कर रहे थे। वे स्मरण कर रहे थे कि हरिण कैसे भयभीत होता है, वह कैसे उठता है, वह कैसे खाता है, वह कैसे विचरण करता है। वे हरिण के भाव में इतने तल्लीन थे मानो वे स्वयं हरिण हो। इस प्रकार वे हरिण का स्मरण हरिण के भाव में कर रहे थे। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि जो व्यक्ति जिस भाव का स्मरण करता है उसी प्रकार का शरीर प्राप्त करता है। इस सिद्धांत के अनुसार भरत महाराज ने हरिण के भाव का स्मरण करते हुए शरीर छोड़ा, अतः उन्हें हरिण का शरीर प्राप्त हुआ। भागवत के चौथे स्कंध के अध्याय संख्या 28 में वर्णन आता है कि राजा पुरंजन शरीर छोड़ते समय अपनी पत्नी का स्मरण स्त्री भाव में कर रहा था। वो अत्यंत चिंतित होकर सोचने लगा, हाय मेरी पत्नी इतने सारे बच्चों से परेशान होगी, जब मैं ये शरीर छोड़ दूंगा तो वह किस प्रकार परिवार के इन सभी सदस्यों का पालन करेगी। हाय, वो परिवार के पालन के विचार से अत्यधिक कष्ट पाएगी। मेरी पत्नी तब तक भोजन नहीं करती थी जब तक मैं स्वयं नहीं खा लेता था। वह तब तक नहीं नहाती थी जब तक मैं नहीं नहा लेता था।
और वह सदा मुझ पर इतनी अधिक अनुरक्त थी कि यदि मैं कभी उसे झिड़क देता था और उस पर नाराज़ हो जाता था तो वह मौन रहकर मेरे दुर्व्यवहार को सह लेती थी। मेरे मोहग्रस्त होने पर वो मुझे अच्छी सलाह देती थी और मेरे घर के बाहर चले जाने पर वो दुखी हो जाती थी। यद्यपि वह अनेक पुत्रों और वीरों की माता है तो भी मुझे डर है कि वो गृहस्थी का भार नहीं ढो सकेगी इति। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि राजा पुरंजन ने स्त्री के भाव का स्मरण करते हुए शरीर छोड़ा तथा इस प्रकार उसे स्त्री का शरीर प्राप्त हुआ। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि जो व्यक्ति जिस भाव का स्मरण करता हुआ शरीर छोड़ता है, वो उसी प्रकार का शरीर प्राप्त करता है। अभी हमने चर्चा की कि राजा पुरंजन ने अपनी पत्नी का स्मरण स्त्री भाव में किया, <clears throat> अतः उसे स्त्री का शरीर प्राप्त हुआ। अब हम विचार करेंगे कि शिव जी की पत्नी सती ने अपने पति शिव का स्मरण स्त्री भाव में किया, अतः उन्हें पुनः स्त्री का ही शरीर प्राप्त हुआ। भागवत के चौथे स्कंध के अध्याय संख्या चार में वर्णन आता है कि सती ने अपना सारा ध्यान अपने पति जगतगुरु शिव के पवित्र चरण कमलों पर केंद्रित किया। इस प्रकार उन्होंने प्रज्वलित अग्नि में अपना शरीर, अपने शरीर का त्याग किया तथा अगले जन्म में शिव जी की पत्नी पार्वती हुई। यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि जो व्यक्ति जिस भाव का स्मरण करता हुआ शरीर छोड़ता है, उसी प्रकार का शरीर प्राप्त करता है। अभी हमने चर्चा की कि सती ने शिव जी का स्मरण पत्नी भाव में किया, अतः वे अगले जीवन में स्त्री का शरीर प्राप्त करके शिव जी की पत्नी बनी। अब हम विचार करेंगे कि राजा पुरुरवा ने शरीर छोड़ते हुए उर्वशी का स्मरण पुरुष भाव में किया, अतः उन्हें उर्वशी के लोक में गंधर्व का शरीर प्राप्त हुआ। भागवत के नौवें स्कंध के अध्याय संख्या चौदह में वर्णन आता है कि राजा पुरुरवा ने उर्वशी के लोक में रहने की इच्छा से उर्वशी का ध्यान किया तथा इस प्रकार राजा पुरुरवा उर्वशी के लोक में अर्थात गंधर्व लोक में गए तथा उन्हें गंधर्व का शरीर प्राप्त हुआ। इस प्रकार हम देखते हैं कि राजा पुरंजन ने तथा राजा पुरुरवा दोनों ने स्त्री का स्मरण किया, परंतु राजा पुरंजन को स्त्री का शरीर प्राप्त हुआ, जबकि राजा पुरुरवा को पुरुष का शरीर प्राप्त हुआ। इसका कारण भाव है। राजा पुरंजन ने स्त्री का स्मरण स्त्री के भाव में किया, जबकि राजा पुरुरवा ने स्त्री का स्मरण पुरुष भाव में किया।
तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि जो व्यक्ति जिस भाव का स्मरण करते हुए शरीर छोड़ता है, उसी प्रकार का शरीर प्राप्त करता है। भागवत के पाँचवें स्कंध के अंतर्गत अध्याय संख्या दो में वर्णन आता है कि पूर्व चित्त अप्सरा के चले जाने पर अतृप्त वासना के कारण राजा आग्निध्र उसी के विषय में सोचते रहते थे। अतः वैदिक सिद्धांत के अनुसार राजा मृत्यु के पश्चात उसी लोक में गए जहाँ उनकी पत्नी थी। श्लोक संख्या पाँच दो बाईस के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, यदि कोई किसी के विषय में निरंतर सोचता है तो मृत्यु के उपरांत उसे वैसा ही शरीर प्राप्त होता है। महाराज अग्निध्र सदा पितृलोक के विषय में सोचते रहते थे जहाँ उनकी पत्नी पहुँची थी, इसलिए मृत्यु के पश्चात उन्हें वह लोक मिला जिससे वे उसके साथ पुनः रह सकें। भगवद गीता आठ छः का भी कथन है कि जीव अपना शरीर त्यागते समय जिस किसी भाव का स्मरण करता है वो उसे निश्चय ही प्राप्त करता है। अतः हम सहज ही इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि यदि हम निरंतर श्री कृष्ण का स्मरण करें तो हमें गोलोक वृंदावन प्राप्त हो सकता है, जहाँ श्री कृष्ण निरंतर वास करते हैं इति। इस श्लोक का एक अन्य अर्थ ये भी है कि जो व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण जिस भाव में करता है वो श्री कृष्ण की सेवा में उसी प्रकार का आध्यात्मिक शरीर प्राप्त करता है। यदि कोई व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण सखा भाव में करते हुए शरीर छोड़ता है तो उसे श्री कृष्ण के सखा के रूप में आध्यात्मिक शरीर प्राप्त होता है। जो व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण सखी भाव में करता है तो उसे श्री कृष्ण की सखी के रूप में आध्यात्मिक शरीर प्राप्त होता है। जो व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण मंजरी भाव में करता है तो उसे श्री कृष्ण के मंजरी के रूप में आध्यात्मिक शरीर प्राप्त होता है। जो व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण पिता के भाव में करते हुए शरीर छोड़ता है तो उसे श्री कृष्ण के पिता के समान एक गोप का आध्यात्मिक शरीर प्राप्त होता है। जो व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण माता के भाव में करते हुए शरीर छोड़ता है तो उसे श्री कृष्ण की माता के समान एक गोपी का आध्यात्मिक शरीर प्राप्त होता है। जो व्यक्ति श्री कृष्ण के स्मरण गोपी भाव में करता है उसे श्री कृष्ण के धाम में गोपी का ही आध्यात्मिक शरीर प्राप्त होता है। ब्रह्म संहिता के पाँचवें अध्याय के श्लोक संख्या पचपन में कहा गया है कि क्रोध, काम, सहज स्नेह, भय, वात्सल्य, मोह, श्रद्धा तथा सेवा भाव से जिनका चिंतन करके साधक उन्हीं भावों के यथा योग्य रूपों को प्राप्त हो गए, उन आदि पुरुष भगवान गोविंद का मैं भजन करता हूँ।
उक्त श्लोक के तात्पर्य में श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर लिखते हैं, दास्य और सख्य भाव के अधिकारी यथा योग्य स्त्री या पुरुष देहों को प्राप्त करते हैं। वात्सल्य श्रेणी के उपासक मातृ या पितृ भाव हेतु उपयोगी देह प्राप्त करते हैं एवं श्री कृष्ण के मधुर प्रेमी विशुद्ध भक्त गोपी देह प्राप्त करते हैं। हम्म, हम्म। तो यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन के लिए कौन्तेय शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। कौन्तेय शब्द का अर्थ है कुंती देवी का पुत्र। भागवत एक आठ बयालीस में कुंती देवी श्री कृष्ण से प्रार्थना करती हैं कि उनका श्री कृष्ण के प्रति आकर्षण सदा बना रहे। इसका अर्थ है कि कुंती देवी सदा श्री कृष्ण का स्मरण करना चाहती हैं। ये समझने की बात है, यदि व्यक्ति श्री कृष्ण का स्मरण निरंतर करता रहता है तो पूरी संभावना है कि शरीर छोड़ते समय भी श्री कृष्ण का स्मरण होगा तथा इस प्रकार श्री कृष्ण के धाम की प्राप्ति होगी। तो यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन को कौन्तेय कहकर संकेत कर रहे हैं कि अर्जुन को भी अपनी माता कुंती की तरह ऐसी इच्छा करनी चाहिए कि वे श्री कृष्ण का सदा स्मरण करें ताकि जीवन के अंतकाल में श्री कृष्ण की प्राप्ति हो सके। अब दूसरी शिक्षा है। इस श्लोक के अगले शब्द हैं सदा तद्भाव भावितः, अर्थात वो सदा उसी भाव से भावित रहा है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि व्यक्ति शरीर छोड़ते समय केवल उसी भाव का स्मरण कर पाता है जिस भाव से वो सदा भावित रहा है। ऐसा नहीं है कि व्यक्ति जीवन काल में अपने धन तथा परिवार की भावना से भावित रहा। ऐसा नहीं कि व्यक्ति जीवन काल में अपने धन तथा परिवार की भावना से भावित रहा, परंतु शरीर छोड़ते समय वो श्री कृष्ण की भावना से भावित हो जाए। ऐसा नहीं है। इस श्लोक के बंगाली पद्यानुवाद में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, जे जय स्मरण करे जीव अंत काले, ये भावे से त्यजे निज जड़ संके जड़ संग, ये ये भावे से त्यजे निज जड़ कले वरे, से सही भावयुक्त तत्व लाभ करे, हे कौन्तेय था कि सदा से भाव धरे। यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, हे कौन्तेय, था कि सदा से भाव धरे, अर्थात हे अर्जुन, जो व्यक्ति जीवन भर जिस भाव का चिंतन करता है उसी भाव का चिंतन उसी शरीर छोड़ते समय होता है, अतः तुम मेरे भक्त बनो। तो इस श्लोक में भगवान ने बड़ी रोचक बातें बतलाई हैं। भगवान कहते हैं यम यम वापि स्मरण भावम त्यजत्यन्ते कलेवरम, कि जिस भाव का स्मरण करते हुए शरीर त्यागता है। तो यहाँ पर हाँ, व्यक्ति की बात नहीं कहेंगे कि जिस व्यक्ति का स्मरण करते हुए शरीर त्यागता है, बल्कि जिस भाव का स्मरण करते हुए शरीर त्यागता है। हुँ? तो हम भी जो है श्री कृष्ण के साथ अगर हाँ अपना संबंध बनाना चाहते हैं तो कोई भी एक भाव हमारे अंदर हाँ जो है आना चाहिए। कोई एक भाव आना चाहिए। पांच प्रकार के भाव होते हैं, हाँ, श्री कृष्ण के संबंध में पांच प्रकार के भाव होते हैं। तो पहला भाव क्या है? शांत भाव। उसके ऊपर है दास्य भाव, उसके भी ऊपर है सख्य भाव, इसके भी ऊपर है हाँ वात्सल्य भाव, इसके भी ऊपर है हाँ माधुर्य भाव। तो चार प्रकार के भाव। तो यहाँ पर भगवान के कहने का अर्थ ये भी है, यम यम वापि स्मरण भावम त्यत्यन्ते कलेवरम, कि अंतकाल में जो व्यक्ति जिस भाव का स्मरण करते हुए शरीर छोड़ता है, तम तमेव कौन्तेय सदा तद्भाव भावितः, हाँ, तो वो उसी उसी प्रकार का शरीर प्राप्त करता है। हाँ, और भगवान ये एक बात ये भी कहते हैं सदा भाव भाविता, कि वो हमेशा उसी भाव से भावित भी रहा है। हाँ, इसका मतलब है कि यहाँ पर ज़्यादातर हाँ, बल प्रयोग नहीं हो सकता, बल प्रयोग नहीं हो सकता। तो लोग अपना बल प्रयोग करते हैं इस संबंध में। लोग क्या सोचते हैं कि आ, यम यम आप स्मरण भावम ते अत्यंते कलेवरम, कि भगवान तो कह रहे हैं जिस जिस भाव का स्मरण करते हुए हम शरीर छोड़ें तो उसी भाव का हमें स्मरण होगा। लेकिन दूसरी बात ये भी समझने की है कि अंतकाल में हम अगर चाहें कि हम श्री कृष्ण के जो है भाव का स्मरण करें तो ऐसा नहीं हो सकता। हमारा जो है अंतकाल में कोई नियंत्रण नहीं होता। अंतकाल में तो उसी भाव का स्मरण होता है जो कि जीवन भर हम करते रहे। तो हमें जीवन भर जो है तैयारी करनी है ताकि मृत्यु के समय हमें जो है श्री कृष्ण के प्रति किसी भी भाव का स्मरण हुआ है। तो इसकी कोई बात नहीं है कि आ, किसी भी भाव का स्मरण हो, लेकिन श्री कृष्ण का स्मरण हो, सबसे अच्छा यही है। अगर श्री कृष्ण का स्मरण हम करते हैं हाँ शांत भाव में, हाँ तो हमें श्री कृष्ण प्राप्त होते हैं हाँ, पिता और माता की रूप में।
और अगर हम श्री कृष्ण का स्मरण करते हैं दास्य भाव में तो आ, हमें श्री कृष्ण फिर आ, आ, ऐसा शरीर देंगे जिसके द्वारा हम श्री कृष्ण की सेवा कर सकते हैं। अगर हम श्री कृष्ण का स्मरण करते हैं स्मरण श्री कृष्ण का स्मरण करते हैं आ, मित्र के भाव में तो फिर हमें श्री कृष्ण ऐसा शरीर प्रदान करेंगे जैसे श्री कृष्ण के मित्र होते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर भगवान कह रहे हैं यम यम वाप स्मरण भावम ते अत्यंते गलेवरम। अंतकाल में जो जिस भाव का स्मरण करता हुआ शरीर त्यागता है, है ना। तो ये बिल्कुल सरल सिद्धांत है और इस सिद्धांत के अनुसार हम समझ सकते हैं कि किस व्यक्ति को कैसी गति हुई, है ना। तो इसमें कोई ज़्यादा कठिनाई नहीं है समझने की कि हमारा भाव कैसा विकसित हुआ। अगर कोई व्यक्ति जीवन भर कुत्ते का कर्म करता है, हाँ, तो बहुत संभावना ये है कि अंतकाल में उसको हाँ उस कुत्ते का ही स्मरण होगा, कुत्ते के भाव का स्मरण होगा और फिर आ, उस व्यक्ति को आ, जो शरीर प्राप्त होगा वो कुत्ते का शरीर प्राप्त होगा। तो जैसे भरत महाराज थे तो उन्होंने अंतकाल में हरण का चिंतन किया। क्यों हरण का चिंतन किया? क्योंकि वे श्री कृष्ण का स्मरण बिल्कुल भूल चुके थे, है ना। तो हरण से चूँकि उनकी आसक्ति हो गई तो श्री कृष्ण का वो स्मरण फिर वो नहीं कर सके। तो ये सिद्धांत जो है बड़ा रोचक है और बहुत सरल भी है और इससे जो है हम बहुत बड़ा लाभ उठा सकते हैं और अगर लापरवाही करेंगे तो बहुत बड़ा हम नुकसान भी उठाएंगे। धन्यवाद। HareKrishna.